नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Bikram Ayurveda में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसा औषधि नुस्खा के बारे में जो आपकी बवासीर, भगंदर और फिशर जैसी बीमारियों को दूर करता है। दोस्तों, कितनी भी पुरानी बवासीर क्यों ना हो, बादी हो या फिर खूनी हो, बिना ऑपरेशन के जड़ से ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, जिनको हमेशा कब्ज बनी रहती है, वे लोग अक्सर ही इन बीमारियों के शिकार हो जाया करते हैं। खान पान में गड़बड़ी या फिर डाइजेशन सिस्टम के गड़बड़ होने के कारण आप इस बीमारी का शिकार होते हैं। काफ़ी दिनों के बाद बीमारी इतनी बढ़ जाती है कि बिना ऑपरेशन कोई उपाय नहीं बचता। लेकिन हम आज जो नुस्खा बताएंगे वो बिना ऑपरेशन बवासीर, भगंदर और फिशर को ठीक कर देगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। दोस्तों, इस औषधि चूर्ण को आप सुबह और शाम खाना खाने के बाद आधी आधी चम्मच अगर पंद्रह दिन सेवन करते हैं ना, तो बीस साल पुरानी बवासीर, भगंदर, फिशर, फिस्टूला जैसी समस्याएं, इन्फेक्शन हो गया है तो उसमें भी ये रामबाण की तरह काम करता है। बिना ऑपरेशन ही आप इन बीमारी से छुटकारा पा जाएंगे और हमेशा के लिए ये बीमारी दूर हो जाएंगी। तो इसे कैसे बनाना है आइए जान लेते हैं। दोस्तों, ये जो औषधि है ना, यह है कचनार। कचनार की छाल ये ट्यूमर को नष्ट करने के लिए बड़ी ही ज़बरदस्त मानी जाती है। तो दस आपको इसमें लेना है औषधि। अगली मुलैठी। मुलैठी की लकड़ी होती है, ये थोड़ी थोड़ी मीठी होती है। पंसारी के यहाँ से आराम से ये लकड़ियाँ आपको मिल जाएंगी, तो मुलैठी इसमें यूज करना है। अगली औषधि अमरतलाश की छाल। अमलतास जिसे कैफरा कहते हैं, इसकी छाल, इसका बक्कल आपको इस नुस्खे में यूज करना है। अगली औषधि है महुआ की छाल। महुआ का जो पेड़ होता है ना, इनके फलों का बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, अबेरिस्ट बनते हैं, तो इनमें आपको महुआ की छाल का प्रयोग करना है। अगली औषधि है रेवंद चीनी। ये रेवंद चीनी आपको पंसारी के यहाँ से आराम से मिल जाएगी। तो रेवंद चीनी कुछ इस तरीक़ा से होती है, ये आपको ले लेना है। अगली औषधि लेना है निसौत की जड़। ये सफ़ेद निसौत है, तो निसौत की जड़ों को आपको इसमें ऐड करना है। ये भी आराम से पंसारी के यहाँ से मिल जाती हैं। और अगली औषधि इसमें दोस्तों ऐड करना है मकोए पंचांग, जिसे काकमाची मकोइया कहते हैं ना, तो लाल मकोए का पंचांग, डंठल, पत्ती, जड़ सभी इसमें ले लेना है आपको। अगली औषधि है सनाई की पत्तियाँ। ये सनाई की पत्तियाँ बड़ी ही अच्छी होती हैं, मृदु विरेचक होती हैं, तो ये पंसारी के यहाँ से आराम से मिल जाती है। तो सनाई की पत्तियाँ आपको इसमें ऐड करना है। अगली औषधि है गिलोय।
जिसे अमृता, गिलोय या गुरची कहती है ना, ये भी आपको इस औषधि नुस्खे में ऐड करना है। ताज़ी औषधियाँ मिले जो ताज़ी और जो सूखी मिले सो सूखी। अगली औषधियाँ है बड़ा गोखरू। गोखरू दो प्रकार का होता है, एक छोटा एक बड़ा। तो इसमें बड़े गोखरू की आपको जड़ का इस्तेमाल करना है। अब दोस्तों आइए जान लेते हैं कि आयुर्वेदिक नुस्खा में औषधियों की कितनी कितनी मात्रा ले लेनी है। तो कचनार की छाल यहाँ पर आपको लेना है सौ ग्राम, मुलैठी की जो लकड़ी है वह लेना दोस्तों आपको सौ ग्राम, अमरतरास का जो छाल जो छिलका है ना वह भी लेना आपको सौ ग्राम, महुए की छाल आपको लेना है सौ ग्राम, रेवंद चीनी आपको यहाँ पर ऐड करना है सौ ग्राम, निशोध की जड़ जो सफ़ेद निशोध है ना वह लेना आपको सौ ग्राम, मकोए काकमाची जो पंचांग है वह लेना आपको सौ ग्राम, सनाई की जो पत्तियाँ हैं वह लेना आपको पचास ग्राम और गिलोय का डंठल जो है वह लेना आपको पचास ग्राम, बड़े गोखरू की जो जड़ें हैं ना वह लेना आपको पचास ग्राम। जो औषधियाँ ताज़ी मिल जाए तो ताज़ी, सूखी मिल जाए तो सूखी, वरना छाया में सुखा करके भी आप इसे समान मात्रा में ले सकते हैं। अब इन सभी औषधियों को आपको करना क्या है, खरल मूसल में डालना और खरल मूसल में डालने के बाद इनको सभी को अच्छे से कूटना, इतना कूटना कि यह जौकूट हो जाए, थोड़ा थोड़ा दरदरा बचे और फिर इन सबको एक बर्तन में निकाल लेना, क्वाथ की तरह बनाना। इस बर्तन में आपको निकाल लेना सभी औषधियों को जो इस पर ऐसा देख रहे हैं। फिर आपको करना क्या है, जितनी मात्रा में औषधियाँ ना उसके पाँच से छः गुने मात्रा में आपको इसमें पानी ऐड करना है और सभी को मिक्स करके तीन से चार घंटे तक पड़ा रहने दीजिए। तीन से चार घंटे बाद आग पर इसे चढ़ा करके और धीमे धीमे पकाइए। इनको इतना पकाना है कि सभी औषधियाँ का रस इसमें निकल आए, एक चौथाई पानी बच जाए। और जब पानी एक चौथाई बचे ना तो इसको सिंपली कपड़े में डाल करके और पोटली को मसल मसल करके हल्का गुनगुना ही आपको इसको छान लेना है। और छना हुआ जो सोरस बचे उसको दोबारा से आग पर चढ़ा करके पकाना है। और इस सोरस को इतना पकाना कि दोस्तों यह पकते पकते गाढ़ा हो जाए, शिलाजीत या फिर शहद जैसा गाढ़ा, उससे भी ज़्यादा हो जाए। फिर इसे एक बर्तन में निकाल लीजिए और इसे धूप में ना रख करके छाया में सुखाइए। दो दिन या तीन दिन में यह सूख जाएगा। जब यह अच्छी तरीक़ा से सूख जाए ना तो फिर इसे सिलबट्टी में रख करके पीस लीजिए। बस आपका घन सतचूर्ण तैयार हो चुका है। इतना पावरफुल है, इतना ज़बरदस्त है कि कहना ही क्या। इसे कैसे यूज करना है दोस्तों, जिन्हें piles, जिन्हें खूनी और बादी बवासीर है, जिन्हें भगंदर की समस्या है, जिन्हें फिशर की समस्या है, या फिर जिन्हें एनएस में कोई इन्फेक्शन है, इन सारी समस्याओं को दूर करता है। साथ ही साथ आपका डाइजेशन सिस्टम ठीक करता है, भूख खुल के लगाता है, भयंकर से भयंकर कॉन्स्टिपेशन, कब्जे की समस्या को ये ठीक करता है। बिना ऑपरेशन आप इन बीमारियों से छुटकारा पा जाएंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। नमस्कार।